हाथरस में गैंगरेप का आरोप लगाने वाली पीड़िता की मौत को के बाद से लेकर अब तक सरकार का काफी कुछ एक्शन दिख चुका है। पांच पुलिसवालों को सस्पेंड तो कर दिया गया है, लेकिन SIT जांच के बीच CBI जांच की सिफारिश की गई है।
सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि पूरे मामले में जिला प्रशासन के मुखिया यानी डीएम अब तक क्यों बचे हुए हैं? डीएम को कौन और क्यों बचा रहा है?
आप अपनी विश्वसनीयता खत्म मत करिए। ये मीडिया वाले मैं आपको बता दूं, आज अभी आधे चले गए, कल सुबह तक आधे और निकल जाएंगे, दो चार बचेंगे कल शाम को, और हम ही आपके साथ खड़े हैं।
दरिंदगी और दर्द से निढाल एक मजलूम परिवार जो पहले से डरा सहमा है, उसे धमकाकर लकीर पर लाने का जिम्मा खुद हाथरस के डीएम साहब ने अपने हाथों में ले लिया था, इस तुर्रे के साथ कि बहुत हो गई मनमर्जी, अब वही होगा जो हम चाहेंगे। यह है प्रवीण कुमार लक्षकार, हाथरस के डीएम यानी आईएएस अधिकारी। हाथरस में जो अंधेर गर्दी मची उसका सबसे बड़ा जिम्मेदार इन्हीं को माना जा रहा है, लेकिन डीएम किसी भी जिम्मेदारी से परे होकर साफ साफ बच निकले हैं। उधर पीड़ित परिवार की हालत यह है कि वो डीएम की धमकी को याद करके थर थर कांप रहा है। हाथरस कांड में एसपी, डीएसपी और इंस्पेक्टर समेत पांच पुलिस वाले सस्पेंड हो चुके हैं, लेकिन सबसे ज्यादा सवालों में रहे डीएम पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। सूत्रों से खबर है कि एकतरफा कार्रवाई को लेकर आईपीएस एसोसिएशन खफा है। आईपीएस एसोसिएशन के मुताबिक एसपी पर कार्रवाई हो सकती है तो डीएम पर क्यों नहीं? अगर कोई लापरवाही हुई है तो अकेले पुलिस महकमा कैसे जिम्मेदार है, जबकि आदेश प्रशासनिक होते हैं और पुलिस महकमा उसे लागू करवाता है।
मेरी ड्यूटी यहाँ पर है आप लोगों को इस बताने के लिए कि आप लोग आगे ना बढ़े। बस यहाँ पर
मैं आगे नहीं बढ़ रही हूँ, आप मुझे बता दीजिए क्या चल रहा है?
आप इस बारे में डीएम साहब से पूछ के आई हैं, डीएम साहब से आपकी बात हुई है, डीएम साहब से बात हुई है।
क्या चल रहा है सर? सर ये क्या चल रहा है?
हाथरस डीएम की कारगुजारियां पूरा देश देख चुका है। पीड़िता के परिवार के बगैर आधी रात को जबरन अंतिम संस्कार करवाया, मामले को तूल पकड़ता देख मीडिया को गांव नहीं घुसने देने का फरमान निकाला और फिर परिवार को खुद धमकाने पहुंच गए।
कि यहाँ पे बोल रहा है बोल रहे हैं कि तुम्हारी लड़की अगर कोरोना से मर जाती तो मुआवजा मिल जाता है। ये ये सब धमकियाँ मिल रही हैं, पापा को धमकाया जा रहा है।
कानपुर कोर्ट में हाथरस के डीएम के खिलाफ याचिका दायर की गई है। कानून के जानकार और न्यायपालिका से जुड़े लोग भी बार बार कह रहे हैं कि जो भी हुआ इसमें सबसे बड़ी जिम्मेदारी डीएम की है।
जिस किसी ने भी ये किया है, जिस किसी ऑफिसर ने ये किया है, be that home minister, be that director general police, be that S P, be that D S P, be, be that magistrate, whosoever it is, जिस किसी ने भी ये किया है उसको इमीडिएटली एक्शन लेना चाहिए for illegal confinement of innocent people.
कि जिलाधिकारी द्वारा वहाँ के मीडिया कर्मियों से, वहाँ के तमाम प्रतिनिधियों से बदतमीजी की गई, ढकेला गया, बंधक बनाया गया। अब तक वो कार्रवाई से मुक्त क्यों है?
सरकार भाग क्यों रही है? मुख्यमंत्री क्यों नहीं जवाब दे रहे हैं? मुख्यमंत्री पूरे घटना पर पर्दा डालने में लगे हैं। इस्तीफा कब देंगे?
लेकिन हाथरस के डीएम के पास ना जाने कौन सा चिराग है जो उन्हें अब तक उनकी करनी के भुगतान से बचाता रहा है। हाथरस से राजेश सिंघल, मौसमी सिंह, आशुतोष और लखनऊ से कुमार अभिषेक के साथ आज तक ब्यूरो।